आज हम जा रहे हैं बहुत दूर आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा अला का यहां बहुत दूर जा रहे हैं वहाँ पर हम दूर जा रहे हैं आप वीडियो में बने रहें, आप देखें आगे क्या होता है, आप यहां पर देख सकते हैं हमें कहां जाना है, आप पूरा नजार देखें आज आज आप इस वीडियो में बने रहें आगे, अभी हमने आदा रास्ताइक किया है, आप बहुत ठक चुके हैं, देखो अब मेर अब आप देख सकते हों ने बहुत तायारी किया है इसमें अपने लगडी लगाई है अब हम आग जला रहे हैं कि यहां पर आग नहीं जल रहे हैं कि यहां पर बहुत तेज हवा है अब आप तेज हवा के कानलों से हम चार तरफ इस पर बैठे हुए क्योंकर कहीं से हवा मत आये और यहां भी हमने लाइटर उठाया अभी लाइटर भी काम नहीं करा कि कि बहुत तेज हवा है आप देख सकते हैं यह मेरा एक और दोस्त हैं यह भी बहुत दूर से आया है इससे के साथ एक और दोस्त भी मैं आपको भी दिखाता हूं आप देखके यह है यह बहुत दूस रहा है क्योंकि इसने कल में जो फोन किया था मैं भी आओंगा मैंने कहा कोई बार नहीं आजाओ कोई टेंशन नहीं आप आ सकते हो फिर शुबह आ गया तो मैंने से साथ लेगा कि आप यहां देख सकते हैं जो मेरा एक और दोस्त है यह भी लकडी जमा कर रहा है क्योंकि आग इतनी तेज जार रही है क्योंकि आप बहुत तेज हवा है इसकारा हमें लकडी की बहुत जवरत पाड़ी की क्योंकि जाहां जोतनी लकडी होगी हम यहां पर बहुत तेज हवाय है क्योंकि यहां पर तेज तयार होगा क्योंकि यहां पर पहुत तेज हवाई इसलिए इसका कारण हमस्ता है धाली कर लिए है अब देख सकते हैं बेख लाया है एककर करके में डाला है क्यूंके आप इसमें मसाला लगाएगा मसाला म Laz merica उसको आदे गंडे के लिए हम के रखी है कि गरम मसाला लगा है तो वो लगा इप इसको जीरा जीदस के बाद स्काम लाएंगे है सबस्क्राइक रखना है आदे गंटे के लिए और रखा आप इसमें तेल डालने की शुडवार्ड में वादा एंडार तेल लगेगा कि हम बहुत सारा मुल्गा जो पका रहा है तो एक अधिक है मेरे जो तो इसम ब्री मेंस कर रहे हैं कि तेयल तयार होने वाला है तर तक रीडियो में बने रहे हैं तक तेयल तयार हो जाएगा अब लाएं नेक्स पहला डाला है अब दूसरा डालेगा, अब तीसरे के बारी है, तीसरा भी डाल रहा है, और जो एक और इसने डाले इसको कहतेение, सेने अर्ड इसने ये भी डाला है, क्योंकि अबी तो फटर्प रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, भे, आप देख सकते हो, कितना खूब सुरत यहां पर नजारा है अभी देखो पक गया है थोड़ा थोड़ा सा अभी तक बहुत पकेगा यहां पर एक और दोस्त में रहें अभी यह बनाएंगे चैटनी पहले लगा है मूली उसके बाद प्याज इसको मिला के अब यहां पर देखिए कैसे चैटनी ब हाँ बहुत अच्छी चैटनी तयार हो सकते है इसमें देखो कैसी चैटनी तयार हो इसमें अभी डाल है मिर्ची और नमक यहां पर आप देख सकते हो कितना हसी नजारा है आपको दिखाए दिया हो गए यहां पर बहुत बरफ है पिछली वीडियो में है जब आप यहां कि देख सकते हुवो वा मेरे ना को आँ अबमेर झाल नेकर को आ कि के चुछ झी मेरा है खिला कि अब आते हैं इसकी बारी जो आफ लोग वह सब को पसंदी इसको चिटनी कहते हैं इसमें हमें है बाद कुछ डाला है दही डाला है प्याज नूली और मसाले वसली इस में हमने सब कुछ डाला है अब देख सकते हो हमारे दो बंदें यांपे बैटे वे अब यह वी पका रहे आप देखे वीडियो में बने रहे आगे देखे होता है क्या झाल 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 तब यहां पे तायरी हो चिक है आप देख सकते हैं पे चिकन को फिर से फ्राइ करना है हमने इसमें टमाटर लगाया है थोड़ा सका इसको हिला हिला के आप देख सकते हो कितना संदर हो जाएगा अब लगपिस की बारी है क्योंकि अब इसमें लगपिस हमने डाले एक और दूसरा इसके बाद होगा तीसरा देखो यह तैयार होगा है क्योंकि पूरी तैयारी हो जीकिए है अभी आप देखो फिर से कितना संदर लग रहा है क्योंकि आप खाने के बारी है आप यहां पे देखो आपके मूह में भी पानी आया होगा इस तरह आप यहां पे देख सकते हो आपको कैसा लग रहा है अभी चिकन जो हमने पकाया है अच्छा लग रहा है आपको कैसा लग रहा है अभी कितना मज़ा इसमें टायम कितना लगा आपको बनाने में आपको कैसा लगा अच्छा लगा खाने बहुत अच्छा टेस्ट है पूरा झाल